तो दोस्तों आज मैं बात करने जा रहा हूं Vivo U twenty, Realme five S और Redmi Note eight के कैमरे के बारे में, क्योंकि प्राइस रेंज तीनों की लगभग सेम है, दस हज़ार ग्यारह हज़ार। तो camera specifications मैं यहाँ बताऊंगा, camera features आपको बताऊंगा, कैमरे की परफॉर्मेंस के बारे में बताऊंगा। उसके बाद आप खुद डिसाइड कर सकते हो कि आपके लिए कौन सा कैमरा बेहतर रहेगा। Camera specifications की बात करें तो Vivo U twenty में Rear पर आपको Primary Camera मिलता है सिक्सटीन मेगापिक्सल का, इसका अपर्चर साइज है one point eight, eight megapixel का एक ultra wide lens, two megapixel का एक मैक्रो लेंस। इसके अलावा सिक्सटीन मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा, इसका अपर्चर साइज है टू पॉइंट जीरो, यानी कि Vivo U twenty में Rear पर आपको डेप्थ सेंसर नहीं मिलता है। इसके बाद बात करते हैं Redmi Note eight और Realme five S की, तो यहाँ camera specification सेम है, जैसे कि दोनों में ही आपको मिलता है अड़तालीस मेगापिक्सल का Rear camera setup, जिसका अपर्चर साइज है one point eight, eight megapixel का एक ultra wide lens, two megapixel का एक डेप्थ सेंसर, टू मेगापिक्सल का एक मैक्रो लेंस। फ्रंट कैमरा भी दोनों में सेम दिया गया है, यानी कि थर्टीन मेगापिक्सल का आपको यहाँ मिलता है फ्रंट कैमरा, दोनों में ही Redmi Note eight और Realme five S में, और फ्रंट कैमरे का अपर्चर साइज है एफ टू पॉइंट ज़ीरो। बात करें अगर camera features की, तो तीनों ही डिवाइसेस में ऑटो, प्रो, पैनोरमा, इसके अलावा पोर्ट्रेट मोड, Rear और फ्रंट दोनों के लिए ये सारी चीज़ें आपको तीनों ही डिवाइसेस में मिल जाती हैं। ऑटो मोड पर Realme five S और Redmi Note eight दोनों से आपको बारह बारह मेगापिक्सल की फोटो मिलती है। अड़तालीस मेगापिक्सल के लिए आपको यहाँ मैनुअली रिजोल्यूशन सेट करना होगा, तभी आप हाई रिजोल्यूशन की फोटो ले पाओगे। नाइट में फोटोग्राफी के लिए तीनों ही डिवाइसेस में आपको नाइट मोड भी मिल जाता है। वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करूं तो तीनों ही डिवाइसेस से आप फोर के तक का वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो, लेकिन Vivo U twenty में आपको फुल एच डी पर सिक्सटी एफ पी एस का भी सपोर्ट मिलता है, जबकि Realme five S और Redmi Note eight में आपको सिक्सटी एफ पी एस का सपोर्ट नहीं मिलेगा। इसके अलावा तीनों ही डिवाइसेस में आपको स्लो मोशन का ऑप्शन भी मिल जाता है। तो camera performance की बात करें तो सबसे पहले कंपेयर करते हैं ऑटो मोड पर लिए गए कुछ आउटडोर मैक्रो शॉट्स की, और यहाँ आप स्क्रीन पर देख सकते हो कुछ ऐसी परफॉर्मेंस आपको मिलती है Vivo U twenty, Redmi Note eight और Realme five S से। मतलब सबसे पहले बात करेंगे कलर टोन की, तो Vivo U twenty और Realme five S में कहीं ना कहीं सेम कलर टोन देखने को मिलती है, लेकिन Redmi Note eight के पिक्चर्स five S और U twenty के सामने थोड़े से वॉश आउट नजर आते हैं। तो यहाँ अगर नेचुरल फोटोग्राफी की बात करें तो वो आपको Redmi Note eight में मिलती है, लेकिन अगर जैसे कि आप यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हो तीनों को आपस में कंपेयर करते हैं तो पिक्चर्स U twenty और five S के ज़्यादा अमेजिंग नजर आते हैं as compare to Redmi Note eight. इसके अलावा five S में अभी तक मैंने यहाँ पर क्रोमा बूस्ट ऑन नहीं किया है। इसके अलावा डिटेलिंग की बात करें तो ऑटो मोड पर U twenty से आपको मिलती है सोलह मेगापिक्सल की फोटो, वहीं Redmi Note eight और Realme five S से आपको मिलती है बारह मेगापिक्सल की फोटो। तीनों ही डिवाइसेस में अमेजिंग डिटेलिंग देखने को मिलती है, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो। आगे मैं कई सारे samples ऐड किए हैं जिससे आपको आइडिया हो जाएगा कि किस तरीके की आपको डिटेलिंग देखने को मिलती है। लेकिन अगर तीनों को आपस में कंपेयर करते हैं तो उस कंडीशन में ऑटो मोड पर U twenty, Redmi Note eight और five S से बेहतर है।
अभी ये कुछ samples हैं जहां पर मैंने Realme five S में क्रोमा बूस्ट ऑन करने के बाद पिक्चर्स कैप्चर की हैं और यहां से आप ये आइडिया ले सकते हो कि क्रोमा बूस्ट ऑन करने के बाद five S के कलर्स कितने ज़्यादा बूस्ट हो जाते हैं और उस कंडीशन में you twenty और Redmi Note eight के कंपैरिजन five S के पिक्चर्स कैसे लगते हैं। क्रोमा बूस्ट ऑन करने के बाद आपको सारे के सारे पिक्चर्स अमेजिंग नहीं लगते, कभी कभी ओवर सैचुरेटेड पिक्चर्स लगते हैं जो कि देखने में थोड़े से अजीब ही हो जाते हैं, जैसा कि ये फोटो है। अब ये हैं कुछ अल्ट्रा वाइड फोटोज और तीनों ही डिवाइसेस मुझे यहाँ ठीक ठाक लगे, बहुत ज़्यादा कुछ यहाँ कंपैरिजन करने के लिए नहीं है। अगर कलर्स की बात करें तो five S में आपको कुछ ज़्यादा ही आर्टिफिशियल कलर्स देखने को मिलते हैं, जबकि इस कंडीशन में you twenty और Redmi Note eight five S के कंपैरिजन में थोड़े से ज़्यादा बेहतर नजर आते हैं। बाकी का डायनेमिक रेंज आप यहाँ देख ही सकते हो किस डिवाइस में कैसी देखने को मिलेगी। रियर कैमरे के पोर्ट्रेट मोड की बात करें तो तीनों का ही एज डिटेक्शन एकदम कमाल का है, लेकिन क्योंकि you twenty में आपको डेप्थ सेंसर नहीं दिया गया है तो ज़्यादातर टाइम ये फेल होता है, जैसे कि आप इस फोटो में देख सकते हो। सेम डिस्टेंस से five S और note eight पर कमाल का पोर्ट्रेट मोड कैप्चर होता है, लेकिन you twenty में नहीं होता। सेम नेक्स्ट पिक्चर में भी यही इशू देखने को मिला था। ओवरऑल पोर्ट्रेट मोड के लिए vivo U twenty एक अच्छी पसंद नहीं है और इस कंडीशन में Redmi Note eight और Realme five S U twenty से ज़्यादा बेहतर है। हालांकि अगर पास से आप कैप्चर करते हो फोटो तो उस कंडीशन में vivo U twenty से आप पोर्ट्रेट मोड ले सकते हो, लेकिन डिस्टेंस थोड़ी सी ज़्यादा होने पर आपको ये इशू देखने को मिलता रहेगा। फ्रंट कैमरे की बात करें तो कुछ ये परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलती है। नो डाउट यहाँ पर Redmi Note eight और Realme five S की सेल्फी you twenty से ज़्यादा बेहतर है। You twenty से आपको मिलती है नेचुरल सेल्फी, लेकिन आज के टाइम में किसी को भी नेचुरल सेल्फी की ज़रूरत नहीं है, तो सेल्फी के लिए Redmi Note eight और five S ज़्यादा बेहतर है। बाकी के कलर्स की बात करें तो you twenty में आपको मिलेंगे नेचुरल कलर्स और Note eight और five S में आपको ओवर सैचुरेटेड कलर्स मिलते हैं। और अगर Note eight और five S में भी कंपेयर करें तो five S यहाँ सबसे ज़्यादा आगे है। तो कलर्स एकदम ओवर सैचुरेटेड चाहिए, कमाल की सेल्फी चाहिए तो five S आपके काम का है, और एक लिमिट की अच्छी सेल्फी चाहिए तो Redmi Note eight, क्योंकि Redmi Note eight के पिक्चर्स में आपको एक अननेसेसरी रेड टोन शो होती है, जैसा कि आप स्किन टोन को कंपेयर कर सकते हो, जबकि vivo U twenty में आपको एकदम नेचुरल सेल्फी देखने को मिलती है। हालांकि सेल्फी you twenty की इतनी बुरी नहीं है, लेकिन जब तीनों को आपस में कंपेयर करते हैं तो उस कंडीशन में Redmi Note eight और five S की सेल्फी you twenty से ज़्यादा बेहतर नज़र आती हैं। बाकी का पोर्ट्रेट मोड पर भी मैंने यहाँ सेल्फी कैप्चर की है और तीनों का ही एज डिडक्शन यहाँ एकदम कमाल का है। अब जो मेन डिफरेंस है इनके कैमरे में वो है इनके मेगापिक्सल का। Redmi Note eight और five S में आपको मिलता है अड़तालीस मेगापिक्सल का camera और ये है कुछ डिफरेंस, यानी कि जो मेन डिफरेंस देखने को मिलेगा वो केवल डिटेलिंग का रहेगा। अब सेम कंडीशन में अगर आप डायनेमिक और कलर टोन को कंपेयर करते हो तो, तो भाई you twenty बेहतर है as compare to Redmi Note eight और five S से। लेकिन डिटेलिंग की बात करें तो Redmi Note eight और five S में आपको थोड़ी सी अच्छी डिटेलिंग देखने को मिलेगी you twenty के कंपेरिजन में। लेकिन फिर भी मैं बोलूँगा सोलह मेगापिक्सल का you twenty का camera अड़तालीस मेगापिक्सल के Note eight और five S के कैमरे से इतना ज़्यादा बुरा नहीं है। डिटेलिंग you twenty के कैमरे में भी आपको अच्छी देखने को मिलती है, जैसा कि आप यहाँ इन सारे फोटोज़ को आपस में कंपेयर कर भी सकते हो।
लो लाइट फोटोग्राफी की बात करें तो ये कुछ आपको परफॉर्मेंस देखने को मिलती है, यानी कि यहाँ Redmi Note eight और five S U twenty के कंपैरिजन में थोड़े से ज़्यादा बेहतर है। बाकी का तीनों ही डिवाइस में नाइट मोड दिया गया है और यहाँ पर अगर स्पेशली केवल नाइट मोड को कंपेयर करें तो उसमें सबसे अच्छी परफॉर्मेंस मुझे you twenty की देखने को मिली। जैसे कि यहाँ सब कुछ ब्लैक है you twenty में और नाइट मोड अप्लाई करने के बाद एकदम कमाल का फोटो देखने को मिलता है you twenty में, और इस कंडीशन में मुझे Redmi Note eight और five S से ये ज़्यादा बेहतर लगा। बाकी का नॉर्मल लो लाइट फोटोग्राफी की बात करें तो उस कंडीशन में Redmi Note eight और five S U twenty से ज़्यादा बेहतर है, जैसा कि आप यहाँ स्क्रीन पर देख ही सकते हो। वहीं अगर Redmi Note eight और five S को आपस में कंपेयर करें तो नो डाउट यहाँ पर Redmi Note eight का night mode Realme five S से ज़्यादा बेहतर है, लेकिन अगर नॉर्मल फोटोग्राफी की बात करें लो लाइट में तो उस कंडीशन में Realme five S Redmi Note eight से ज़्यादा बेहतर है। Realme five S के फोटोज़ में एक तो नॉइज़ बहुत कम देखने को मिलता है, जबकि Redmi Note eight में नॉइज़ ज़्यादा देखने को मिलता है। और बाकी का ये एक लास्ट फोटो है, इससे आपको पूरी तरह से आइडिया हो जाएगा कि लो लाइट में five S Redmi Note eight और you twenty से क्यों बेहतर है। वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करूँ तो तीनों ही डिवाइसेस से आप फोर के तक का वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो, लेकिन you twenty में आपको सिक्सटी एफ पी एस का भी सपोर्ट मिलता है, तो पहला तो प्लस पॉइंट you twenty के लिए यही हो गया। बाकी का ये है तीनों ही डिवाइसेस के रियर कैमरे से रिकॉर्ड किया गया एक फुल एच डी का video sample thirty F P S पर। और सबसे पहले बात करें कलर्स की तो भाई Realme five S और you twenty में लगभग सेम कलर्स देखने को मिले हैं, जैसे कि अभी तक हम देख चुके हैं रियर कैमरे के परफॉर्मेंस में। तो यहाँ इतना डिफरेंस नहीं है। बाकी का Redmi Note eight में आपको फिर वही चीज़ देखने को मिलेगी, यानी थोड़े से वॉश आउट कलर्स देखने को मिलेंगे। लेकिन अगर केवल Redmi Note eight आप यूज़ करते हो तो कलर्स इतने वॉश आउट नहीं, जब आपस में कंपेयर करते हैं तो ऐसा नजर आता है जैसा कि आप यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हो। लेकिन इंडिविजुअली Redmi Note eight पर भी आपको अमेजिंग कलर्स देखने को मिल जाते हैं। बाकी का स्टेबलाइजेशन की बात करें तो तीनों का ही एकदम अमेजिंग है, यहाँ किसी तरह का कोई इशू नहीं है। एक्सपोजर लेवल की बात करें, क्योंकि बिल्कुल डायरेक्ट सनलाइट में मैंने ये वीडियो रिकॉर्ड किया है, तो वो सबसे ज़्यादा बैलेंस मुझे Realme five S में देखने को मिला है। स्लो मोशन वीडियो की बात करें तो यह है तीनों ही डिवाइसेस के रियर कैमरे से to forty F P S पर रिकॉर्ड किया गया एक स्लो मोशन का वीडियो सैंपल। और यहाँ अगर तीनों को आपस में कंपेयर करें तो भाई तीनों ही एकदम अमेजिंग है, यहाँ किसी तरह का कोई इशू नहीं है। एक जो मेन चीज़ स्लो मोशन में होती है वो है लैग, और यहाँ पर तीनों में से किसी भी डिवाइस में स्लो मोशन में मुझे लैग देखने को नहीं मिला। तो दोस्तों यही था मेरा Redmi Note eight, Realme five S, Vivo U twenty के बीच camera comparison. सारी चीज़ें मैंने यहाँ वन बाई वन आपको बता दी कि किस कंडीशन में कौन सा डिवाइस कैसा परफॉर्म करता है। अब फ्रंट कैमरे की बात करें तो यहाँ Vivo U twenty, Redmi Note eight और Realme five S से थोड़ा सा डाउन है। वैसे ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात करें तो इन तीनों में मुझे Redmi Note eight का camera सबसे ज़्यादा स्टेबल लगा, सबसे ज़्यादा कमाल का लगा।
बाकी का अगर बात करें vivo U twenty के बारे में, तो अगर सिक्सटी एफ पी एस पर आपको वीडियो रिकॉर्ड करनी है तो उस कंडीशन में Redmi Note eight और Realme five S आपके काम के ही नहीं रहते, क्योंकि सिक्सटी एफ पी एस का सपोर्ट केवल आपको Vivo U twenty पर मिलता है। इसके अलावा कलर्स आपको एकदम उभरे हुए चाहिए, एकदम कमाल के चाहिए, तो वो आपको मिलते हैं Realme five S पर। तो अपने यूज़ के अकॉर्डिंग आप यहाँ से खुद डिसाइड करिए कि आपके लिए कौन सा camera ज़्यादा बेहतर रहेगा। मैंने तो यहाँ आपको सारे के सारे samples दे दिए और अपना ओपिनियन भी दे दिया। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब। मेरा नाम है धर्मेश, आप देख रहे हो PhoneHINDI। अगले वीडियो में जल्दी अपलोड करूंगा, तब तक के लिए गुड बाय, आपका दिन शुभ हो।